नमस्कार जी मिरना मैं मीनू बताने जारी हूँ रात में सनान इन साथ तरीकों से नीन को बनाता है बेतर दिन भर की ठकान के बाद अच्छी नीन बहुत जरूरी है लेकिन कई बार अधिक ठकान के करण नीन में खलल पड़ता है ऐसे में रात में इस नान आपकी नीद को बेतर बनाता है आईए हम आपको इसके बारे में विस्तार से बताते है ठंडे और गरम पानी से इस नान गरम पानी से नाने पर रक्त संचार पहले कुछ उत्तेजित होता है किन्तु बाग में मंद पढ़ जाता है लेकिन ठंडे पानी से नाने पररत संचाल पहले मंद पड़ता है और बाद में वो तेजित होता है जो की लात आयक है अयरुर्वेत के नुसा ठंडा पानी दिमाग को ठंडा बनाय रखने में मलत करता है हमारे दिन की शुरुवात धंडे पानी से वो इससे पूरे दिन ताजगी बनी रहती है इसके अलाबा इससे शाररिक सौंदर भी बरकरार रहता है अच्छी नीद रात को सोने से पहले इसनान करने से आपकी दिनबर की ठकान एक दम से काफूर हो जाती है और आपको बहुत अच्छी नीद आती है इसनान में यदि कुछ एसेंस आयल का इस्तमाल कर लिया जाए तो नीद और भेतर आ सकती है साथ ही आपको एक अलग ही शांती का अन्वभ होगा सोने से पहले ठंडे पानी से इसनान करने से शरीर का तापमान ठीक रहता है जिससे अच्छे नीद आती है गरम पानी आपकी मास पेशों को अराम देता है कम होता है मोटापा हमारे शरीर में दो तरह के फैट होते हैं पहला वाइट फैट जो हमारे शरीर के लिए बहुत बुरा होता है दूसरा ब्राउन फैट जो हमारे लिए अच्छा होता है वाइट फैट वह फैट है जिसे हम अपने बोजन में खाते हैं हुआ फैट हमारे शरीक के कई हिस्सों में जमा हो जाता है एक्सपर्ट ने बताया कि जब हम बहुत ज़्यादर थंड़े या गरम पानी से नहाते हैं तो क्लोरी बर्ण होने लगती है और हम आसानी से वेड कम कर पाते हैं तचा में आएगी चमक इसकीन एक्सपर्ट का कहना है कि धंड़े पानी से नहाने से आपके बाल अच्छे होते हैं तचा चमकदार बनती हैं अगर आप पिंपल से परशान है तो धंड़े पानी से नहाएगी इससे आपकी तचा रूख्यों और बेजान होने से भी बच जाए थंड़े पानी आपकी तचा को चमकदार बनाता है गरम पानी से अमरी तचा के रूम चिद्र खुल जाते हैं बढ़ता है इम्यूनिटी लेवल थंड़े पानी आपकी इम्यूनिटी को भी स्ट्रांग करता है थंड़े पानी से नहाने से इम्यूनिटी लेवल बढ़ता है थंडे पानी से नहाने से blood circulation अच्छा रहता है immunity level बढ़ने से शरीर में white blood cells को बढ़ाता है जो बहुत सी बिमारियों से लड़ने में मदद करता है जिससे आप कम बिमार पढ़ते हैं गरम पानी से नहाने से migraine की समस्या दूर हो जाती है food fresh रहता है एक शोत में ये बात सामने आई है कि थंडे पानी से नहाने से food fresh रहता है mood fresh रहता है अलस से दूर करने का सबसे अच्छा तरीका थंडे पानी से नहाने योगि जब आप थंडे पानी से नहाते हैं तो हलका सा shock लगता है जिससे आपकी heart beat तेज हो जाती है इससे आपके शरीर का blood circulation बढ़ जाता है और आप तरो तोजा महसूस करते हैं गरम पानी से नहाने से अकेला पन सताने जैसे विचार नहीं आते हैं heart blood pressure में कमी बुखार के समय गरम पानी से नहाने पर पसीना निकलने से शरीर जगदी थंडा होता है गरम पानी से नहाने पर सानेस और सरदी में भी अराम मिलता है गरम पानी से भरे टब में 15 मिनट का इस नहान हाई blood pressure में कमी लाता है ब्लैट शुगर पर जेंद्रन अमरीकन डाइबिटिक एसोशीशन की मताविक गरम पानी से नहाने से blood sugar का इस्तर कम होता है इससे उन लोगों को रहात में पहुंचती है जो type 2 diabetes से प्रड़े थे हैं गरम पानी से रख्त संचार तेज होता है जिसे शुगर का इस्तर नेंदर में रहता है और आपको रात में एक सुकून वाले नीद आती है धन्यवाद मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूब परे